जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel Sarkari job and job पर। दोस्तों बात कर लेते हैं जो आपकी भर्ती चल रही है साठ हज़ार दो सौ चवालीस जो vacancy आई हो इसके बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों जो आपकी तैयारी है वो बढ़िया तैयारी चल रही होगी और आपको रात दिन मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि आपका जो पेपर है वो आ चुका है और आपके पास समय बहुत कम है। तो दोस्तों आपको जो पढ़ाई करनी है पहले उसके ऊपर बात कर लेते हैं कि आपको किस प्रकार से तैयारी करनी है ताकि आपकी समय से पहले तैयारी हो सके। तो दोस्तों जैसा कि आप लगन से रात दिन मेहनत कर रहे होंगे और आप बढ़िया से तैयारी कर रहे होंगे, तो दोस्तों आपको सबसे पहले आपको ये बता देना है कि आपकी जो तैयारी है वो अच्छी होनी चाहिए, तभी आप अब कंपटीशन में बैठ सकते हैं, क्योंकि आपका जो कंपटीशन है वो बहुत हार्ड होने वाला है। क्योंकि आपके एक पद के लिए पुरुष अभ्यर्थियों की बात करें तो एक पद के लिए तिरासी अभ्यर्थी कंपटीशन करने वाले हैं और महिलाओं की बात करें तो एक पद के लिए 125 महिला कंपटीशन करने वाली हैं। तो इसको देखते हुए आपका कंपटीशन हार्ड होने वाला है और आपको ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि आपके जो आवेदन हैं वो साठ हज़ार दो सौ चवालीस आपकी vacancy हैं और जो कुल रजिस्ट्रेशन हुए हैं अब तक वो आपके पचास लाख चौदह हज़ार नौ सौ चौबीस कुल रजिस्ट्रेशन हुए हैं आपके अब तक। तो दोस्तों अगर बात करें पचास लाख चौदह हज़ार नौ सौ चौबीस में, तो इसमें जितने अभ्यर्थी ने रजिस्ट्रेशन किया है इसमें से लगभग 30 या 35 लाख अभ्यर्थी ऐसे होंगे जो अच्छे कंपटीशन कर रहे होंगे, जो अच्छी तैयारी कर रहे होंगे। बाकी के जो अभ्यर्थी हैं उन्होंने नॉर्मली डाल दिया है, वो हर अभ्यर्थी इसका पेपर भी नहीं दे पाएगा। आपके पचास लाख चौदह हज़ार जो अभ्यर्थी हैं टोटल इसमें बैठ भी नहीं पाएंगे, क्योंकि एक्स्ट्रा रजिस्ट्रेशन हो जाते हैं लेकिन सभी पेपर नहीं दे पाते हैं। और कुछ तो ऐसे होते हैं जो इधर उधर काम करते हैं, उनका इंटर हो गया तो वो डाल देते हैं। तो कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी होते हैं कि वो बस ऐसे ही डाल देते हैं। तो आपको उनमें आपकी गिनती नहीं करनी है, आपको अच्छी तैयारी करनी है। जो 35 लाख पुरुष अभ्यर्थी हैं जो कंपटीशन कर रहे हैं, कंपटीशन में आने वाले हैं, आपको उनसे भी ज़्यादा मेहनत करनी है। इसी प्रकार से अगर महिलाओं की बात करें तो महिलाओं के कुल जो महिलाओं ने आवेदन किए वो लगभग 15 लाख के करीब महिलाओं के आवेदन हैं। तो 15 लाख में से लगभग 10 लाख महिला ऐसे होंगी जो अच्छा कंपटीशन कर रहे होंगी, अच्छी तैयारी कर रहे होंगे और वो कंपटीशन में बैठने वाली हैं, बढ़िया बढ़िया उनकी तैयारी है। तो आपको वो 10 लाख महिलाओं में से आपको एक बनना है जो अच्छी तैयारी करे और आप ना सिलेक्शन पाए। तो आपको अच्छी तैयारी करनी है, रात दिन तैयारी करनी है। और दोस्तों एक बात और बता दें आपको, जो आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको सिर्फ एक ही सब्जेक्ट नहीं पढ़ना है, जैसे कि आप मैथ ही में पढ़ने लग गए या फिर आप जीके ही पढ़ने लग जाएँ, ऐसा नहीं करना है। आपको सभी सब्जेक्ट पढ़ना है और आपको जो नंबर ज़्यादा से ज़्यादा लाने हैं वो आपके तीन ही सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनमें आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ला सकते हैं। और बात करें सब्जेक्ट में किस में ज़्यादा नंबर ला सकते हैं, तो आपके तीन सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनका जो विस्तार है वो सीमित है, उनका विस्तार सीमित है। अगर आप सीमित विस्तार को पढ़ लेते हैं तो आप उसमें ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ला सकते हैं। जैसा कि बात करें हम सबसे पहले मैथ की, तो मैथ को आपको देखकर डर लगता हो कि हाँ मैथ में मैथ क्या चीज़ है, हमें डर लगता है। लेकिन अगर बात करें इस मैथ तो है वो सीमित ही, इसका जो विस्तार है सीमित है, इसके पार्ट सीमित है, वहीं से क्वेश्चन आपके बनते रहते हैं।
अगर आप मैथ में अच्छी तैयारी कर लेते हैं, दोस्तों इससे पहले हमने एक वीडियो बनाई है जिसमें हमने लिखा है कि अगर आप इन चैप्टरों को पढ़ लेते हैं चारों सब्जेक्ट के, तो आपकी अच्छी तैयारी हो जाएगी और आप कंपटीशन में पास हो जाओगे। तो उस आप चाहो तो उस वीडियो को देख सकते हैं। लेकिन मैथ की अगर हम बात करें तो मैथ का जो सीमित भंडार है, सीमित इसका विस्तार है, तो इसके जो सीमित कुछ ऐसे पार्ट हैं जो अक्सर वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसा कि आप भी जानते होंगे। जैसा पहला होगा परसेंटेज, लाभ हानि, चक्रवृद्धि ब्याज, साधारण ब्याज, और आपके हो गया साझेदारी हो गया, और आपका एवरेज यानी कि औसत हो गया। तो ये कुछ पार्ट ऐसे हैं, जैसे आपका काम समय होगा, समय और दूरी हो गया, तो कुछ ऐसे पार्ट हैं जिनमें से क्वेश्चन बनने ही बनने। अगर आप मैथ की अच्छी तैयारी कर लेते हैं तो आप कंपटीशन में अच्छे नंबर ला सकते हैं। बेशक ही आपको डर लगता हो, लेकिन अगर आप इनकी तैयारी करोगे तो आप इनमें अच्छे नंबर ला सकते हो। दूसरा सब्जेक्ट बात करें हिंदी का है दोस्तों आपका। हिंदी में हिंदी के भी जो चैप्टर हैं वो सीमित हैं, वहीं से क्वेश्चन हमेशा बनते हैं। इसके भी हमने वीडियो बना दी है, उसमें हमने चैप्टर बताया कि इन इन चैप्टरों से आपके क्वेश्चन बनने वाले हैं। तो दोस्तों उसका उस वीडियो का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप वहां से जा कर के उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो दोस्तों हिंदी के जो चैप्टर हैं वो एक सीमित चैप्टर हैं, वहीं से क्वेश्चन हमेशा बनते रहते हैं। तो आप उन्हीं चैप्टरों को अगर अच्छी तैयारी कर लेते हैं तो हिंदी में भी आप अच्छे नंबर जोड़ सकते हैं। तो हिंदी का भी सीमित पार्ट है, सीमित इसके लेसन है, जहाँ से हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते रहते हैं। तो आप अगर हिंदी की अच्छी तैयारी कर लेते हो तो आपका अच्छा कंपटीशन बनने वाला है, आप अच्छे नंबर हिंदी में भी ला सकते हो। फिर दोस्तों अगर बात करें रीजनिंग की, तो दोस्तों रीजनिंग के भी सीमित चैप्टर हैं, वहीं से क्वेश्चन हमेशा बनते रहते हैं। बस फ़र्क यह होता है कि क्वेश्चन को बदल बदल कर रखा जाता है, लेकिन इसके जो चैप्टर हैं वहीं से क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। अगर आप रीजनिंग के जो सीमित चैप्टर हैं अगर आप उनकी अच्छी तैयारी कर लेते हैं तो आपका भी अच्छा नंबर रीजनिंग में आ जाएगा। तो दोस्तों रीजनिंग के भी हमने चैप्टर बताएं उस वीडियो में कि आपको ये ये चैप्टर हैं, इनकी आपको अच्छी तैयारी करनी है। आप उनकी अच्छी तैयारी कर लेते हैं तो आप कंपटीशन में अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो दोस्तों उस वीडियो का हम जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के में डाल देंगे, तो आप जा कर के उस वीडियो को देख लें। वहाँ से जो जितने भी हमने सब्जेक्ट बताए हैं उनके जो हमने पार्ट दिए हैं उनको आप लिख लें और उनकी अच्छी तैयारी करते रहें। अब दोस्तों बात कर लेते हैं जो तीसरा सब्जेक्ट है आपका, वो है आपका सामान्य ज्ञान। तो दोस्तों अगर आपको हमने जो तीन सब्जेक्ट अभी बताए हैं, मैथ, हिंदी और रीजनिंग, अगर आप इनकी अच्छी तैयारी कर लेते हैं तो इनमें जितने भी ज़्यादा आप नंबर ला सकते हैं उतने नंबर लेकर के आएँ, ताकि आपका कंपटीशन में आप फर्स्ट नंबर पर आ सकें। अब दोस्तों बात कर लेते हैं जीके, जो आपका सामान्य ज्ञान है, ये इसका विशाल भंडार है, इसका कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। लेकिन इसे अगर आपको कवर करना है तो सबसे पहले एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि आपको करंट अफेयर आने वाली है, और जैसे कि राम मंदिर के 22 जनवरी में उसका आज उत्सव मनाया गया, उसके जो जो भी उसमें उसके क्वेश्चन हैं आप उनको याद कर लें, क्योंकि यहाँ से आपको एक दो क्वेश्चन आने वाला है। दूसरा, आपको जितने भी खेल हैं जिनको पुरस्कार मिला है, जैसे कि समी को भी पुरस्कार मिला है, समी का पूछ सकते हैं, तो इस प्रकार पुरस्कार जो मिले हैं खेल में उनको भी आपको याद कर लेना है। करंट में आपको सब कुछ तैयार कर लेना है, तो आपको करंट भी पढ़ लेना है। करंट अगर आपने अच्छी कर ली तो कम से कम सामान्य ज्ञान में आप 10 से 5 से 10 क्वेश्चन आप करंट के उसमें कर सकते हैं और इतने क्वेश्चन आपको देखने को मिल भी सकते हैं। तो आप करंट की अच्छी तैयारी कर लें। बाकी आप जो जीके है उसमें आप इतिहास पढ़ लें, भूगोल पढ़ लें, इसमें से आपके क्वेश्चन बनने वाले हैं। और आपका संविधान है, यहाँ से हमेशा क्वेश्चन बनते हैं। तो इस प्रकार से आप जीके को भी कवर कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा जीके पढ़ने की कोशिश भी करें, क्योंकि जीके में कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसका कोई सीमित चैप्टर नहीं है, सीमित इसका भंडार नहीं है। सामान्य ज्ञान एक विशाल भंडार है, रात दिन हर सेकंड में इसके 10-20 क्वेश्चन पैदा होते रहते हैं करंट के। तो आपको इसकी जो सीमित तैयारी है नहीं, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको पढ़ना पड़ेगा और इसका बहुत बड़ा विशाल भंडार है। तो आप जो आपके तीन सब्जेक्ट हैं, गणित, रीजनिंग और हिंदी, अगर आप इनको अच्छे से कवर कर लेते हैं तो आप बहुत अच्छे नंबर ला सकते हैं, जिससे आपका जो एग्ज़ाम है वो आसानी से पास हो जाएगा दोस्तों। तो आप सामान्य ज्ञान में जहाँ से भी जो भी मिले आप उसे याद करते रहें। कुछ चैप्टर सामान्य ज्ञान के जो हमने अभी बताए वो भी आपको अच्छे तैयारी करा देंगे। और हमने अपने जो वीडियो है उसमें सामान्य ज्ञान के चैप्टर बताएं कि आप अगर उन्हें भी पढ़ लेते हैं तो सामान्य ज्ञान को काफ़ी कवर कर लेंगे दोस्तों। तो आपको इन चारों की सब्जेक्ट की अच्छी तैयारी करनी है, बढ़िया से रात दिन मेहनत करना है, क्योंकि अब आपका पेपर है वो नज़दीक आ गया है। मौसम भी अच्छा है, पढ़ाई के लिए कोई दिक्कत भी नहीं होगी। आपको पढ़ाई के लिए टाइम टेबल बना लेना है कि मुझे इस टाइम से इस टाइम तक ये सब्जेक्ट पढ़ना है, इस टाइम से वो टाइम तक वो सब्जेक्ट पढ़ना है। अगर आप टाइम टेबल बना लेते हैं तो आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी और आपका कोई भी सब्जेक्ट जो आप पढ़ रहे हैं वो बचेगा नहीं। यानी कि आप चार घंटा मैथ को ही दे दें, आप रीजनिंग पढ़े नहीं, या फिर आप रीजनिंग पढ़े तो चार घंटा रीजनिंग में निकाल दें, बाकी हिंदी को नहीं पढ़ें, तो ऐसा नहीं करना है। आपको सभी सब्जेक्ट में आपको पास रहना है। जो तीन सब्जेक्ट हैं आपके, इनमें तो आपको अच्छी कड़ी मेहनत करनी है, इन्हीं में ही आपके वो नंबर आने वाले हैं जिनसे आप पास होने वाले हो। तो दोस्तों जब आपका एग्ज़ाम आज हो आने वाला है और आप जब एग्ज़ाम दे दोगे उसके बाद आपका जो एक लिस्ट लगेगी, मेरिट लिस्ट, वो आपके जो आपका फिजिकल होगा उसके लिए लगेगी। जो भी अभ्यर्थी, पुरुष महिला जो भी अभ्यर्थी हमारे उस मेरिट के अंदर आ जाते हैं तो उनका फिर फिजिकल होने वाला है, वो फिजिकल के लिए बुलाए जाएंगे, फिर फिजिकल में आपको आना है। और दोस्तों बात करें, अगर आप ये सोच रहे हो कि हम तैयारी करें या फिजिकल करें, तो आप फिजिकल की तैयारी ना करें, क्योंकि फिजिकल के लिए आपको काफ़ी समय मिल जाएगा। फिलहाल आप अपनी परीक्षा की तैयारी करें, ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करें परीक्षा में, ताकि आपका नंबर उसमें आसानी से आ जाए दोस्तों। उसके बाद आपका फिजिकल के लिए आपको काफ़ी समय मिलेगा। फिजिकल भी आपका ज़्यादा है नहीं, पुरुषों के लिए अड़तालीस सौ मीटर की दौड़ है, पच्चीस मिनट बहुत होते हैं दोस्तों। अड़तालीस सौ मीटर की दौड़ के लिए पच्चीस मिनट बहुत होते हैं। मेरे जो फिजिकल था, आप विश्वास नहीं करोगे, लेकिन मैं सच बता रहा हूँ कि मेरा जो फिजिकल था अड़तालीस सौ मीटर की दौड़ थी, लेकिन मैंने उन्नीस मिनट में वो पार किया था।
और हमारे जो फिजिकल में नंबर मिल रहे थे इसलिए ज़्यादा मेहनत की थी उसे पूरे नंबर लाने के लिए। तो मैंने 19 मिनट में उस समय पास कर दिया था। महिलाओं की बात करें तो महिलाओं का जो फिजिकल है, रनिंग है, वो 2400 मीटर की है और उनके लिए 14 मिनट में उसे पार करना है। लगभग दो ढाई किलोमीटर है महिलाओं के लिए, ओनली ढाई किलोमीटर, और उन्हें 14 मिनट में पार करना है। तो महिलाओं के लिए भी आसान है और पुरुषों के लिए भी आसान है। फिजिकल ज़्यादा आपका हार्ड है नहीं, उसमें सिर्फ आपका फिजिकल ही होने वाला है और कुछ नहीं होगा। तो आपको सिर्फ फिजिकल को ना देखते हुए आपको अपनी तैयारी करनी है, बढ़िया से तैयारी करनी है और रात दिन आपको अच्छे से मेहनत कर लेनी है, क्योंकि आपके पास कुछ ही दिन मिले बचे हैं तैयारी के लिए। तो आप अच्छी तैयारी करें और परीक्षा में जाएं, सावधानीपूर्वक अपनी ओएमआर शीट को भरें। ओएमआर शीट को किसी प्रकार से ख़राब नहीं कर दें। उसमें नाम और रोल नंबर बहुत सावधानीपूर्वक आपको भरना है, ध्यान से भरना है। उसमें आपको लापरवाही बिल्कुल नहीं करनी है। अगर आपने उसमें लापरवाही कर दी तो आपका जो पूरा परीक्षा है वो सब बेकार हो जाएगा। इसलिए आपको उनको बहुत सावधानीपूर्वक भरना है, चाहे 10 या 5 मिनट उसमें लगा दो भरने में, लेकिन उसे सावधानीपूर्वक आपको भरना है। ओएमआर शीट को भरने के बाद फिर उस पर अपने क्वेश्चन आपको हल करने हैं, जो भी है गोला उसे सावधानीपूर्वक आपको भरना है और किसी प्रकार की काटा पीटी उस पर ओएमआर शीट पर नहीं करनी है। अगर गोला आपका घर गलत भर जाए तो उसको छोड़ देना है, उसे किसी प्रकार से काटा पीटी उसके साथ नहीं करना। तो दोस्तों ये तो थी आपकी जो तैयारी है उसके बारे में जानकारी। और दोस्तों इस वीडियो से अगर आपको थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा हो, आप थोड़े बहुत ही मोटिवेट हुए हो, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और ये सिर्फ हमारे जो भाई हैं जिन्होंने आवेदन किया है पुलिस विभाग में, पहला कदम उन्हें रख, उन्होंने रख दिया है, तो उन्हीं से अनुरोध है, वही पुरुष अभ्यर्थी और महिला अभ्यर्थी दोनों दोनों जो हमारे भाई बहन हैं उन्हीं से अनुरोध है कि वही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हमें और किसी की ज़रूरत नहीं है। और वो अपनी तैयारी बढ़िया करते रहें और आएँ हमारे साथ नौकरी करें और देश की और राज्य की सेवा करें। दोस्तों आशा है आपको अच्छा लगा होगा और हम भी अपनी तरफ से दुआ करते हैं कि आप जल्दी से आएँ और हमारे साथ ड्यूटी करें। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।